पुलीस ने एक अज्यात नवजात सीसु का सब बरामत किया है। पुलीस ने आसपास के लोगों से भी पूछताच की। पुलीस ने एक अज्यात सीसु के शब को बरामत किया है। पुलीस ने एक अज्यात सीसु के बाद उसे पोस्ट मॉटम के लिए जवाहलाल लहरू मेडिकल कॉलेज लाया गया है। पुलीस ने एक अज्यात सीसु के लिए जवाहलाल बॉड़ी को पुस्ट माटम की कवायत की जा रही है। परसाद यादव, वित्य वानिज्यकर एवं संसद्य कारे मंत्री विजय कुमार चाउदरी, बिहार राज्य नागरिक परिशत के पुर्व महासचीब अरविंद कुमार सिंग, बिहार बाल अधिकार संरक्षन आयोक के पुर्व सदस्य, शिव संकर निसात सहित अनेक परजिक एवं राजनितिक कारे करताओं ने भी स्वर्गिये पंडित दीन दियाल उपाध्याय की परतिमा पर पुस्प अरपित कर सद्धानजली दी, वहीं कारिक्रम के दौरान सूचना एवं जंसंपर्ख विभाग के कलाकारों द्वारा आरती पूजन और भजन किरतन के साथ बिहारगीत की प्रस्तुपी दी गई, कारिक्रम को लेकर मुक्यमंतरी नितीश कुमार ने कहा कि स्वर्गे पंडित दीन दियाल उपाध्याय की जैनती समारों पहले से राजसरकार की ओर से तै हुई है और इसमें सभी लोग हिस्सा लेते हैं, मुक्यमंतरी ने कहा कि वे बिहार के विकास के लिए सब के हित में काम करते हैं और वे सब की इज्जत और सब का सम्मान भी करते हैं, साथी एंडिया की तरफ जुकाओ को लेकर पूछे गया सवाल पर, मुक्यमंतरी ने कहा कि ये सभी फालतू बाते हैं और वो तो देश वर की विपक्षी पाटिय एक छोटे बच्चे के गले से सोने का लॉकेट लेकर फरार होने का मामला सामने आया है, बच्चे के गले की लॉकेट लूट की ये सारी वारदात CCTV कैमरे में कैद हो चुकी है, जिसको लेकर जहगीरा गाउनिवासी विद्या भारती ने अपने पती चंदन कुमार के साथ अध्यात युबक पीछे से छोटे बच्चे के गले से सोने का आठ आने का लॉकेट लेकर फरार हो गया, महिला ने बताया कि पास के ही CCTV कैमरे में सारी घटना कैद हो गई और उसमें लॉकेट चोरी करते हुए युबक भी साफ दिखाई दे रहा है, वहीं इसके बाद सुल दान रहने की अपील की गई है, जब कि इस तरह की हरकप करने वालों के खिलाब पुलीस द्वारा भी कड़ी कानूनी कारवाई करने की बात कही गई है, इसके अलावा एक अन्ने मामले में सुल्तान गर्थाना पुलीस को बड़ी सफलता मिली है, जिसमें पुलीस ने मुंस नहां कई लोगों की इलाज के दौरान मौत हो चुकी है, जब कि भागलपूर सदर अस्पताल और जवाहरला लेनु चिकित्सा महाविद्याले अस्पताल माया गंज के अलावा कई नीजिक क्लिनिकों में भी काफी संख्या में डेंगू मरीजों का इलाज चारी है, बताया देंगू की चपेट में आ रहे हैं मरीजों के अस्पताल पहुंचाने को लेकर स्वास्त विभाग और अस्पताल प्रसासन के साथ आम लोगों में भी भय और चिंता का महाल है, बताते कि देंगू के मरीजों की संक्या में बृद्धी और साबधानी को ध्यान में रखकर सह आसलिक पतादी कारियों द्वारा लोगों को जागरूप करने का कार भी किया जा रहा है, जिससे साबधानी बरतकर लोग देंगू से खुद का बचाओ कर सके, जबकि देंगू हो जाने के स्तिती में समय रहते ही, चिकेट्सकों से संपर कर मरीज का विलम उचित इलाज करा बताया जा रहा है कि अब तक जिले में 600 से अधीक मरीज देंगू की चपेट में आ चुके हैं, जिसमें अब तक करीम एक दर्जन की मौत हो चुकी है, लेकिन स्वास्त विभाग के द्वारा अब तक 4 देंगू मरीज के मौत की पुष्टी की गई है, इधर जेलर्मा सियच जिसके अस्पताल अधिक्चक डॉक्टर उदैनारान सिंग ने बताया कि फिलाल अस्पताल में 100 से अधिक देंगू के लक्षन वाले मरीजों का इलाज चल रहा है, जबकि काफिर संध्या में स्वास्त हो चुके लोगों को छुट्टी दे दी गई है, साथि उन्हों नें क स्वास्त विभाग और जिला परसासन इस बिमारी से बचाओ और इलाज के लिए तत्पर है और कई पहल की गई है, लेकिन आम लोगों को भी जागरुख होकर साबधानी बरतनी होगी जिससे डेंगू बिमारी से छुटकारा पाया जा सके मेरा नाम रवी कुमार है, मैं छप्रा से आता हूँ, मैं मुझको सबसे पहले डियाविटीज, फर्वारी 2021 में डिटेक्ट हुआ था, सबसे पहले मैं कोई इंग्लिस दवा नहीं ले थी इसकी, और सर का पता चला, उनको के एक पेसेंट इलाज करा के गए हैं, वही बताया कि अप्रसाब बढ़ते हैं, सुगर का इलाज करते हैं, जो कि जर्मुल से खतम करते हैं, डियाविटेज, उनको से हम समपर्क में आए, आकर मिले तो पता है, सर कि दवा खाई है, धीरे-धीरे कंट्रोल होगा, उसे सम डोज दवा का कम करते जाएंगे, मैंने सर के इंस्ट कॉंस्टिपेशन गैस वाल प्रोवलम बना हुआ था, मैं यकीन तो नहीं था, लेकिन सुनकर नहीं आदमी विस्वास पढ़ें जाता है, कहीं न कहीं, हम भी विस्वास किये कि चल गये, मिले तो जाएंगे तो उखलेंगे कि लाइफ लंदा वाक्त भागलपूर जिला राष्टिय जंता दल अति पिछड़ा परकोष्ट के परदेश अध्यक्ष अरविंद कुमार सहनी के भागलपूर आगमन और महा सम्मेलन की तैयारी को लेकर सोंबार को बैठक आयोजित की गई, जिसकी अध्यक्षता पिछड़ा परकोष्ट के जिला भब्बे बनाने के लिए पार्टी नेताओं के द्वारा बिस्तार पुर्वक चर्चा की गई, इस दोरान राज़त दिलाद्यक चंदर सेकर परसाद यादव ने तैयारी समीती की बैठक को शंबोधित करते हुए कहा कि अति पिछड़ा जैगुता अवियान से भागलपू रंजीत कुमार मंडल समेत राज़त अथी पिछड़ा परकोष्ट के दर्जनों कारी करता और पतादिकारी मौजूद रहे